खबर बढ़वानी से प्रदेश में लॉकडाउन के बाद चोथे चरण में नजर आए प्रदेश के पूर्व ग्रहमंत्री बाला बच्चन आज शासकिये अस्पताल राजपुर पनुचे जहां अस्पताल का निरीक्षन करांजर ठीकरी और राजपुर में मेडिकल स्टाफ को करीब 15,45,000 के मेडिकल किट का वित्रन विधायक निधी से किया पूर्व ग्रहमंत्री बाला बच्चन से जब मजदूरों की मौत और परेशानियों के बीच खुद के नदारध होने के सवाल पर बाला बच्चन ने कहा कि उन्होंने मजदूरों की समस्याओ को लेकर वाटसेप किया है पत्र भी लिखा है, बच्चन ने कहा के आज भी कई मजदुर, महराष्ट्रा, गुजरात और टैलंगाना में फसे हैं जिसको लेकर मुख्यमंतरी को पत्र लिखा है, लेकिन सरकार ने ध्यान नहीं दिया बाला बच्चन ने खुद के नदारद रहने को टालते हुए कहा के ऐसे समय में सरकार को काम करना चाहिए मजदूरों की व्यवस्था करना चाहिए, हमारे संग्यान में जो भी आया है, उनके लिए हमने काम किया है मैंने अपने विधायक नी थी, तीन अस्पतालों के लिए मैंने दी थी, राजपूर अस्पताल, अंजड और बडवानी, CSC है ये, कम्यूनुटी हेल्थ सेंटर, सामज़ाइक स्वासकेंद्र, यहां मेरे पास रिक्वाइड मेंट आई थी, कि ये तीनों अस्पतालों में कई वेंटी लेटर है, और या कोई दूसरे उपकरणों की जरूरत है, तो वेंटी लेटर के लिए, मास्क के लिए, कुछ और जो डॉक्टर्स और पेरा मेडिकल स्टाफ के लिए किट्स की और मरीजों के लिए कुछ रिक्वाइरमेंट थी, तो इसके लिए मैंने अपनी विधायक नीदी से 15,45,000 रुपे जो दिये थे, उसकी सामगरी आज तीनों हस्पतालों के हमने राजपूर में देखी है, चेकी और राजपूर हस्पिटल को विजिट किया है, और पूरे डॉक्टर्स के साथ में, CMHO मेडम और सारे BMOs के साथ में चर्चा होने के बाद, उसके लिए मैंने इस संबंदित राशी दी थी, और यहां का हमारा पूरा जो डॉक्टर्स का स्टाफ है, CMHO मेडम के नेतरत में हमारे सारे BMOs और सारे डॉक्टर्स और पूरा मेडिकल स्टाफ अच्छा काम कर रहे हैं, और इसलिए बढ़वानी जिले को जीरो बना कर रख है, कुछ-कुछ छोटी-मोटे कहीं से इंफेक्टेट, इंफेक्शन की रिपोर्ट आ रही है, तो उसको भी अच्छे से शक्तिस और ताकत से यह स्टाफ पूरे डाक्टर, उनकी पूरी टीम जो निपट रही है, तो आज इसलिए मैं विजिट करने भी आया था, और यह ज है, अपने प्रदेश की ताजा ख़बरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और हाँ, पैल आइकन दबाना न भूल, क्योंकि हबर हमारी पैसला चनतंत्र का